हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल examzest में। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि SSC phase 9 के जो एग्ज़ाम हैं आपके वो ख़त्म हो चुके हैं और जैसे ही आपके एग्ज़ाम ख़त्म हुए वैसे ही SSC की तरफ से एक नोटिस आया है। पोस्ट कोड ये आप देख सकते हैं WR 10721। ये जो W reason से है, WR reason से जो वैकेंसी थी, दो वैकेंसी थी इसके अंदर, इसको कैंसिल कर दिया गया है। और रीज़न तो नहीं है कि इसके अंदर पोस्ट के लिए कोई एप्लीकेशन नहीं आया था या फिर इनकी इस पोस्ट के लिए इनको अब कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा कोई रीज़न इन्होंने नहीं बताया है। लेकिन ये जो पोस्ट कोड है, ये अब जो वैकेंसी थी ये अब कैंसिल कर दी गई है। आप चाहते हैं कि अब SSC की जो Phase 9 का है वो रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, आप उसके लिए वेट कर रहे हैं, तो मैं आपके लिए एक expected cut off बता सकता हूं। अगर आप मुझे अपने अटैम्प्ट्स और अपना पोस्ट कोड और रीज़न जो है आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो मैं आपके लिए एक सूटेबल कट ऑफ क्या रह सकती है ये मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर अगर मैं बात करूँ UR के लिए या फिर OBC के लिए या फिर SC के लिए, तो इसके अंदर जो कट ऑफ है वो SSC के जो और एग्ज़ाम होते हैं जैसे CGL हुआ, CHSL हुआ, उनसे थोड़ी सी लो रहती है, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न होता है वो बहुत लेंथी होता है। जैसे कि आपने देखा भी होगा, आपने एग्ज़ाम दिया है कि मैथ का जो सेक्शन था वो बहुत लेंथी था और रीजनिंग का जो सेक्शन था वो बहुत लेंथी था। इसमें 40 से 45 मिनट लोगों को जो लग रहे थे। तो मैं अगर कहूँ तो UR की आपकी कट ऑफ 120 तक जा सकती है और उससे 5 या 10 नंबर कम जा सकती है। OBC की, SC की आपकी 100 तक या उससे भी नीचे जा सकती है। और ये आपके पोस्ट कोड पर भी डिपेंड करता है कि आपने कौन सी पोस्ट कोड भरा है और उस पर कितने फाइट हुई है। अगर एक ही पोस्ट कोड पर ज़्यादा लोगों ने अगर अप्लाई किया है तो ये माना जाता है कि उसकी कट ऑफ थोड़ी सी हाई निकल सकती है, लेकिन इसके अंदर पोस्ट कोड बहुत ज़्यादा थी, तो आप ये मानकर चलिए कि आपके अगर 100 में से आपके 60 सवाल तक ठीक हैं, आपको ऐसा लगता है, तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट जॉब की जितनी भी न्यूज़ आए उनसे आप पल पल अपडेट रहें, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.